नमस्कार बच्चों, स्वागत है अपने इस YouTube channel पर। बच्चों आज इस वीडियो में हम कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए यानी Geography के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं और हर टॉपिक से जो है क्वेश्चन लेकर आए हैं बच्चों, जो वेरी इंपॉर्टेंट है 2023 बोर्ड exam के लिए। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन। सबसे पहले हम लोग अतिलघुत्तरीय क्वेश्चन को बात करेंगे। देखो पहला क्वेश्चन है अतिलघुत्तरीय का कि विश्व में प्रतिकूल लिंगानुपात के लिए उत्तरदायी दो कारण लिखिए। विश्व में प्रतिकूल लिंगानुपात, लिंगानुपात किसे कहते हैं बच्चों? प्रति हजार पुरुषों के पीछे, प्रति हजार पुरुषों के पीछे महिलाओं की संख्या को लिंगानुपात कहते हैं। ठीक है ना बच्चों, यानी 1000 पुरुषों के पीछे कितनी महिलाएं हैं उसी को लिंगानुपात कहते हैं। तो यहाँ पूछ रहा है विश्व में प्रतिकूल लिंगानुपात के लिए उत्तरदायी दो कारण लिखिए। तो पहला है विकसित देशों में पुरुषों द्वारा जो है प्रवास अधिक करना। ठीक है। नंबर दो जो है विकासशील, विकासशील मतलब क्या होता है बच्चों? विकास के पथ पर अग्रसर है यानी कम विकसित है। विकासशील देशों में बालिकाओं को जो है कम महत्व देना। ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। मानव विकास की अवधारणा में सहयोग करने वाले किस भारतीय अर्थशास्त्री को नोबेल पुरस्कार मिला था? मानव विकास की अवधारणा में सहयोग करने वाले किस भारतीय अर्थशास्त्री को नोबेल पुरस्कार मिला था? तो आइए इसका उत्तर देखेंगे। देखो अमर्त्य सेन नामक भारतीय अर्थशास्त्री को मानव विकास की अवधारणा के में सहयोग करने के लिए बच्चों इन्हें जो है नोबेल पुरस्कार मिला था। अगला क्वेश्चन है कि चलवासी पशुचारण से क्या आशय है? चलवासी जो पशुओं को चराने के लिए काफ़ी दूर तक जाते हैं तो उसे चलवासी कहते हैं। तो यहाँ पूछा है चलवासी पशुचारण से आप क्या आशय है? तो आइए इसका उत्तर देखेंगे बच्चों। देखो जो पशुचारण नए चारागाहों और जलाशयों की खोज में पशुओं को जो है लेकर आते जाते हैं चलवासी पशुचारण कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, विनिर्माण से क्या आशय है? विनिर्माण, तो आइए बच्चों इसका उत्तर देखेंगे हम लोग। विनिर्माण यानी फिर से निर्माण करना किसी वस्तु का। देखो विनिर्माण का शाब्दिक अर्थ है हाथ से बनाना, अतः विनिर्माण का आशय किसी भी वस्तु का जो है उत्पादन करना ही क्या कहलाता है? विनिर्माण कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि वाराणसी पहुंचने से पहले उन दो महानगरों के नाम बताइए जो गंगा नदी में प्रदूषण फैलाते हैं। यानी बच्चों वाराणसी क्या है? हमारे उत्तर प्रदेश का एक जिला है। तो वाराणसी पहुंचने से पहले उन दो महानगरों के नाम बताइए जो गंगा नदी में प्रदूषण फैलाते हैं। तो आइए इसका उत्तर देखेंगे। देखो बच्चों वाराणसी पहुंचने से पहले कानपुर तथा इलाहाबाद नगर गंगा नदी में जो है क्या कराते हैं? प्रदूषण फैलाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में कोयले का 57% भाग किस क्षेत्र में पाया जाता है? भारत में कोयले का जो है 57% भाग किस क्षेत्र में पाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट बच्चों क्वेश्चन है सब। देखो भारत में 57% कोयले का भाग दामोदर, सोन, महानदी और गोदावरी नदियों की घाटी में पाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे जो है। चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों जो विकल्पीय प्रश्न रहेगा और बार बार जो है परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, 2023 बोर्ड के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंस रहेगा, वेरी इंपॉर्टेंस। देखो पहले बच्चों पहला क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय नदी घाटी योजना निम्न में से किस नदी पर बनी हुई है?
भाखड़ा नागल बहुउद्देशीय नदी घाटी योजना इनमें से किस नदी पर बनी है? चार ऑप्शन आपके सामने रहेगा बच्चों। तो यहाँ सही जवाब हो जाएगा तीसरा हो जाएगा, सतलज नदी पर जो है बनी हुई है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, निम्नलिखित में से कौन भारत में दूसरा सबसे बड़ा धार्मिक समुदाय है? कौन सा ऐसा समुदाय है भारत में जो दूसरा सबसे बड़ा धार्मिक समुदाय है? तो चार ऑप्शन आपके सामने है, बौद्ध, मुस्लिम, सिख, ईसाई। तो बच्चों यहाँ सही जवाब हो जाएगा मुस्लिम। और सबसे बड़ा धार्मिक समुदाय कौन सा है बच्चों? हिंदू है। हिंदू के बाद मुस्लिम है, उसके बाद में और सबका स्थान आता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, निम्न में से गैरिसन नगर कौन सा है? गैरिसन नगर, तो यहाँ सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? तीसरा हो जाएगा अम्बाला। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पारिस्थितिकी संकट का कौन सा कारक है? निम्न में से पारिस्थितिकी संकट का कौन सा कारक है? औद्योगिकरण, नगरीकरण, पर्यावरण प्रदूषण, प्राकृतिक आपदा। बच्चों यहाँ सही जवाब तीसरा हो जाएगा पर्यावरण प्रदूषण। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे जो है, अगला क्वेश्चन बच्चों कि नगरीय बस्तियों का कार्य निम्न में से कौन से नहीं है? यानी नगरीय बस्तियों का कार्य कौन है नहीं है इसमें? व्यापार, देखो व्यापार भी है, उद्योग भी है, सेवा भी जाएगा, लेकिन पशुपालन नहीं होगा। ठीक है, ये नगरीय बस्तियों का काम नहीं है। पशुपालन जो है ग्रामीण के लोग करते हैं, नगरीय के बस्तियों वाले लोग पशुपालन नहीं करते हैं। उद्योग, व्यापार ये सब नगरों में होता रहता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों हम लोग देखेंगे, प्राकृतिक पर्यावरण की जो है व्याख्या कीजिए। प्राकृतिक पर्यावरण किसे कहते हैं? प्राकृतिक पर्यावरण की व्याख्या कीजिए। तो इसको उत्तर देखेंगे। देखो भौगोलिक या प्राकृतिक पर्यावरण से हमारा तात्पर्य उन अवस्थाओं से है बच्चों जिनका जो है अस्तित्व मनुष्य के कार्यों से स्वतंत्र है, जो मानव रचित नहीं है, जो बिना मनुष्य के अस्तित्व एवं कार्यों के प्रभावित हुए स्वतः परिवर्तित होती है। ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? प्राकृतिक पर्यावरण कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में वायु प्रदूषण के दो प्रमुख स्रोतों को बताइए। भारत में वायु प्रदूषण के दो प्रमुख स्रोतों को बताइए। तो इसका उत्तर देखेंगे। भारत में वायु प्रदूषण के दो प्रमुख स्रोत निम्नलिखित हैं। नंबर 1 धुआं, धुंध तथा धूल के कण। नंबर 2 है बच्चों जनसंख्या वृद्धि। ये सब क्या है? भारत में वायु प्रदूषण के प्रमुख स्रोत हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भू निम्नीकरण को कम करने के उपाय सुझाइए अथवा भूमि अवनयन से आप क्या समझते हैं? भारत में भूमि अवनयन को कम करने के उपाय सुझाइए। तो आइए इसका उत्तर देखेंगे हम लोग जो है। देखो भूमि अवनयन, इसका क्या अर्थ होता है बच्चों? देखो मृदा अपरदन यानी मृदा का कटाव। मृदा अपरदन प्राकृतिक रूप से घटित होने वाली एक भौतिक प्रक्रिया है जिसमें मुख्यतः जल एवं वायु जैसे प्राकृतिक भौतिक बलों द्वारा भूमि की ऊपरी मृदा के कणों को जो है अलग कर बाहर ले जाना सम्मिलित है। यह सभी प्रकार की भू आकृतियों को जो है प्रभावित करता है। जनसंख्या में अत्यधिक वृद्धि के कारण बच्चों भूमि एवं मृदा संसाधनों पर जो है अत्यधिक दबाव पड़ रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप भूमि अपक्षीणन एवं मृदा अपरदन होता है, यानी भूमि का जो है कटाव हो जा रहा है।
भू निम्नीकरण को कम करने के उपाय। भू निम्नीकरण को कम करने के उपाय निम्नलिखित है। नंबर 1, कृषकों को रासायनिक उर्वरकों तथा कीटनाशकों के प्रयोग को नियंत्रित करने के लिए कहना चाहिए। नंबर 2 जो है रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर जैविक खाद के प्रयोग पर बल देना चाहिए। नंबर 3 जो है बच्चों, नगरों के वहित दूषित जल मल का जो है प्रयोग फसलों की सिंचाई के लिए नहीं करना। नंबर 4, रासायनिक पदार्थों जैसे पॉलीथीन बैग्स तथा अन्य प्रदूषकों को भूमि में न डालना। नंबर 5, वृक्षारोपण तथा हरित आवरण बनाना। नदियों पर बांध बनाकर बाढ़ों पर प्रभावित नियंत्रण लगाना। भूमि अवमर्दन, भूक्षरण तथा भूस्खलन पर रोक लगाना। अत्यधिक सिंचाई के कारण होने वाले जल भराव, लवणता तथा भूमि क्षारीयता पर प्रभावी रोक लगाना। कूड़े करकट तथा ठोस अपशिष्ट पदार्थों के प्रबंधन तथा निपटान की जो है व्यवस्था करना। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन है बच्चों, भारत में कोयला उत्पादक किन्हीं दो प्रमुख क्षेत्रों का नाम लिखिए। भारत में कोयला उत्पादक किन्हीं दो प्रमुख क्षेत्रों के नाम बताइए। देखो, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश भारत के प्रमुख कोयला उत्पादक क्षेत्र हैं। इसमें से दो लिखना है, दो आप कोई भी लिख सकते हो। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन पूछे गए हैं, दो धात्विक खनिजों के नाम लिखिए। तो बच्चों लौह अयस्क और तांबा, ये जो है दो धात्विक खनिज है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आइए देखते हैं हम लोग। देखो, भारत में ग्रामीण से नगरीय क्षेत्रों में होने वाले प्रवास के कारणों का उल्लेख कीजिए। ये इंपॉर्टेंस है कि क्यों लोग जो है गांव छोड़कर जो है नगरों में जा रहे हैं, प्रवास कर रहे हैं। तो आइए इसका उत्तर देखेंगे। देखो, ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार की कमी के कारण जो है युवा पीढ़ी खेतों में काम करने के बजाय बाहर नौकरी करना पसंद करती है, इसलिए युवा वर्ग नगरीय क्षेत्रों की ओर भागता है। ठीक है, इसके अलावा जो है सूखा, बाढ़, भूकंप आदि प्राकृतिक आपदाओं की वजह से भी लोग नगरीय क्षेत्रों की ओर जाते हैं। ठीक है भैया, मशीनीकरण के कारण जो है ग्रामीण जनसंख्या के एक बड़े भाग को गाँवों में आजीविका नहीं मिल पाती, इसलिए वे नगरीय क्षेत्रों की ओर प्रस्थान करते हैं। गाँव में जो है अच्छी शिक्षा का अभाव है, लोग अपने बच्चों को नगरीय क्षेत्रों में लेकर चले जाते हैं। गाँव में सामाजिक असुरक्षा जैसे जो है जात पात, समझ रहे हो ना, गाँव में बहुत जात पात बहुत चलता है, दंगे आदि की वजह से भी लोग नगरीय क्षेत्रों की तरफ प्रस्थान कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो इसको जो है क्या कहते हैं, भारत में ग्रामीण से गाँव से नगरों की ओर प्रवास।